Welcome students, welcome to adaptive learning. तो आज हम स्टार्ट करेंगे जो रिमेनिंग फाइलम्स थे हमारे एनिमल क्लासिफिकेशन के। I have already covered Chordata और उसके डिफरेंट क्लास। तो आज जो बचे हुए रिमेनिंग फाइलम्स हैं फ्रॉम पोरीफेरा टू हेमिकॉर्डेटा, वो जो जितने फाइलम्स हमारे जो दस फाइलम बाकी के बचे हुए हैं उनको हम सीखेंगे, उनके कैरेक्टर्स के बारे में जानेंगे और उनके एग्जाम्पल्स को देखेंगे। बिफोर स्टार्टिंग विद that मुझे आपसे एक और बात बोलनी है कि I know it it is very difficult कि यहाँ पे थिंग्स आर वेरी, एक तो वर्ड्स बहुत हार्ड हैं और दूसरी बात कैरेक्टर्स को याद करना भी बहुत थोड़ा मुश्किल है, but it is not impossible. तो इस चैप्टर को फॉर एनिमल क्लासिफिकेशन मैं आपको एक ही बोलते हैं ना एक ट्रिक देना चाहूँगी। सिर्फ दो चीज़ आप करिए। पहली बात तो वो पहले टेबल याद करिए, अगर उस अगर वो टेबल याद हो जाएगी तो आपको बेसिक्स ऑलरेडी मतलब दिमाग में हो जाएंगे पूरी तरह याद। एंड दूसरा उसका जो सबसे बड़ा इम्पैक्ट है योर लर्निंग पावर। जितनी अच्छे से आप इसको, और इसके लिए आपको ना बिल्कुल नहीं बोलनी है। Even a person like me, मेरे लिए भी अगर मैं एनिमल क्लासिफिकेशन लूँ, I have to revise and then come to come in front of you. Similarly आपको क्या करना है, आपको तो अपने टेंथ एग्जाम में अच्छा स्कोर करना है। तो फॉर that पहले तो मैंने मैंने एक अटेम्प्ट किया, आपको पूरा एक बेसिक्स क्लियर करके दे दिया है। जो दो वीडियो स्टार्टिंग के जो दो वीडियो आए थे वो सिर्फ क्लासिफिकेशन, बेसिक ऑफ क्लासिफिकेशन के। तो पहले आप बेसिक्स को समझ लो, उसमें तो कुछ रटना नहीं है। एंड आफ्टर that जब क्लास, सब फाइलम और इस सब आएंगे, एग्जाम एग्जाम्पल्स आएंगे उसके, देन यू स्टार्ट लर्निंग. और कुछ नहीं, इसकी आदत डालो तो ऑटोमेटिकली सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। So that's what what I was I wanted to tell you all. Now coming to the uh, actual PPT, actual presentation of today. Last last video I have covered chordates, उसके examples, उसके uh, subphylum, उसकी class, सब कुछ cover हुआ। But yesterday I was reading your book and uh, I got a question. एक question है आपके uh, uh, text book में कि all vertebrates are chordates but, but all chordates are not vertebrates. कुछ ऐसा एक, एक क्वेश्चन है, ट्रिकी है। एंड यस, लास्ट वीडियो जब मैंने कॉर्डेट्स एक्सप्लेन किया, I have not given you one more new word. Intentionally I have not given, that is invertebrate. अब इनवर्टिब्रेट क्या है वो पहले सीखेंगे, फिर ये क्वेश्चन का आंसर आपको आराम से समझ जाएगा और उसके लिए आपको मेरी ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। लेट्स रिवाइज पहले कि वर्टिब्रेटा क्या था। वर्टिब्रेटा था animal in which notochord is replaced by vertebral column. Am I right? Vertebral column जहां पिक्चर में आया आपका ऑर्गेनिज्म कौन सा हो गया, कौन से सब फाइलम में आ गया, वर्टिब्रेटा।
इनवर्टिब्रेट्स क्या है? जिनमें नहीं है, जिनमें वर्टिब्रल कॉलम है ही नहीं, जिनमें सिर्फ नोटोकॉर्ड है। तो नोटोकॉर्ड के लिए हमने दो ही क्लास देखी थी कॉर्डेट्स के अंदर, प्लीज याद करो उसको, यूरोकॉर्डेटा एंड सिफेलोकॉर्डेटा। तो यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा उन दोनों में ही नोटोकॉर्ड है। बाकी का जो वर्टिब्रेटा जो हमारी सब फाइलम थी वो तो बहुत एडवांस थी, उसमें बहुत सारे क्लास थे, उसमें नोटोकॉर्ड रिप्लेस हो गया था वर्टिब्रल कॉलम, इसलिए तो उसको वर्टिब्रेटा नाम दिया गया, इतना अच्छा नाम दिया गया। पर बाकी के जो पिछ-, पहले के दो फाइलम थे यूरोकॉर्डेटा एंड सिफेलोकॉर्डेटा, उनमें नोटोकॉर्ड थी, इसलिए वो जो दो क्लास है उनको टुगेदर, ऑल टुगेदर, उन दोनों क्लास को टुगेदर बोलते हैं, दे आर इनवर्टिब्रेट्स। इनवर्टिब्रेट्स मतलब उनमें नहीं है वर्टिब्रेटा, मतलब उनमें सॉरी उनमें वर्टिब्रल कॉलम नहीं है, तो वो क्या हो गए, इनवर्टिब्रेट्स हो गए। मतलब जो कॉर्डेटा के जो दो फाइलम हैं, जो कॉर्डेटा के जो दो सब फाइलम हैं, दैट इज यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा, दे आर तो coming in the category of invertebrates. तो वहाँ पे इसीलिए ये क्वेश्चन जो लिखा हुआ है आपकी टेक्स्ट बुक में कि ऑल वर्टिब्रेट्स आर कॉर्डेट्स, क्यों? क्योंकि भाई वर्टिब्रेट जो है ये जो एक सब फाइलम था वो किसकी कैटेगरी में आया? कॉर्डेट्स के। इसका फाइलम तो यही था ना। Let me change the colour. या तो ये तो फाइलम था, यही फाइलम पे हम बात कर रहे थे ना, ये फाइलम कॉर्डेट्स वाली फाइलम थी और उसमें सब फाइलम थी वर्टिब्रेटा। उनकी खास बात थी कि उनके पास नोटोकॉर्ड रिप्लेस किससे हुआ था? वर्टिब्रल कॉलम से। और बाकी के दो भी तो थे कॉर्डेट्स के, सिफेलो एंड यूरोकॉर्डेटा, ये दोनों के पास तो वही प्रिमिटिव नोटोकॉर्ड थी, तो इनको अलग नाम से इनको ऐसा बोलते हैं, इनको इनवर्टिब्रेट्स बोलते हैं। So that's why all vertebrates are Chordata. इन्हीं में से तो आए ना, वर्टिब्रेट्स में ते, में से तो ही कॉर्डेट्स आए, but all chordates are not vertebrate, some are invertebrate. So now this things, this question is clear in your mind. So this, this word invertebrate मैंने आपको इंटेंशनली नहीं इंट्रोड्यूस किया था लास्ट वीडियो में, बिकॉज ऑलरेडी आप बहुत सारे नए नए वर्ड सीख रहे थे, सिफेलो कॉर्डेटा, यूरोकॉर्डेटा, एव्स, स्पाइसीज, ना जाने और क्या क्या। So I thought how to introduce this word of invert, invertebrata.
to you. वो कैसे मैं कर सकती हूँ? मैंने क्या किया है, सब कुछ पहले आपको एक्सप्लेन किया, कॉर्डेट्स, कॉर्डेट्स क्या थे, वर्टिब्रेटा क्या थे, वर्टिब्रेटा में क्या स्पेशल था, and after that now Urochordata और सिफेलोकॉर्डेटा को इनवर्टिब्रेट्स भी बोलते हैं क्योंकि उनमें वर्टिब्रल कॉलम नहीं है, उनमें नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है। समझे? तो दैट्स वाई ये क्वेश्चन जब आपके अगर एग्जाम में आया, आपके पास बहुत क्लियर कट इसका आंसर है, बिकॉज पहले आपको डिफाइन करना है व्हाट इज वर्टिब्रेटा, फिर आपको ये भी बता देना है कि कॉर्डेट्स में तीन सब फाइलम थे हमारे पास, cephalochordata, urochordata and vertebrata. Vertebrata बेचारा क्या लेकर बैठा है, वर्टिब्रल कॉलम, और ये दोनों के पास तो प्रिमिटिव वही नोटोकॉर्ड है, इनको ऑल टुगेदर क्या बोलते हैं, इनवर्टिब्रेट्स। इसीलिए all vertebrates are chordates, but, but all, but नहीं, बल नहीं, but, but all chordates are not vertebrate. This thing is clear in your mind? So let's start with this. आपकी बुक में एक और है, सेकेंड पेज पे जब ये चैप्टर स्टार्ट होता है, सॉरी थर्ड पेज पे, कि traditional method, conventional method of classification. Recently मतलब जो अभी नो, जो न्यू, जो new, new widely accepted model है, that is five kingdom classification, which was given by taxonomist Robert Whittaker. उन्होंने दिया और वो क्लासिफिकेशन एक्सेप्टेड है, और वही उसी को बेस मानते हुए मैंने आपको क्राइटेरिया फॉर क्लासिफिकेशन, जिसमें बॉडी सिमेट्री, बॉडी सेगमेंटेशन, वो सब मैंने आपको सिखा दिया। उसमें मैंने आपको कॉर्डेटा एक सब फाइल, फाइलम में लेके गई, उसके बाद आपने तीन सब, फिर आपने तीन सब फाइलम देखे, यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा, वर्टिब्रेटा, और इसी वर्टिब्रेटा में आपने ये सिक्स डिफरेंट क्लास भी देखे और उनके एग्जाम्पल्स कवर किए। तो वो तो हमारा काम खत्म हो गया। इन एडिशन टू दैट अभी ये जो है, अब कॉर्डेट्स क्या हैं, मैंने कॉर्डेट्स के चार कैरेक्टर्स बताए थे, तो वो चार जो कैरेक्टरिस्टिक हैं उन, अगर वो होंगे तभी एक ऑर्गेनिज्म कॉर्डेट्स है। तो नॉन कॉर्डेट्स क्या होंगे, जिनमें ये कोई कैरेक्टर्स नहीं होंगे। वो जो चार कैरेक्टर्स मैंने बोले थे, notochord, nerve cord, pharyngeal gill slits, tail, अगर ये चार नहीं रहे किसी ऑर्गेनिज्म में तो वो ऑटोमेटिकली किस में आ गया, नॉन कॉर्डेट्स में। तो आज जो हम remaining class from Porifera to जो हेमिकॉर्डेटा तक जाने वाले हैं, वो सारे के सारे क्या हैं, नॉन कॉर्डेट्स हैं। तो अभी ये जो आप सीख लो, ये जो फाइलम तो कॉर्डेटा क्लियर किया, आप अपने नॉलेज में एक चीज़ और ऐड कर लो, उसका सब किंगडम क्या है, कॉर्डेट्स। आज हम जो फाइलम कवर करने वाले हैं फ्रॉम पोरीफेरा टू हेमिकॉर्डेटा, उनके पास क्या है, चार कैरेक्टर, वो फोर कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है, अ, नोटोकॉर्ड वाली, तो वो कौन सी कैटेगरी में फॉल होते हैं, नॉन कॉर्डेट्स। और आपकी बुक में उसको एक अच्छा वर्ड दिया गया है, सब किंगडम। तो किंगडम क्या है, एनिमिलिया, और सब किंगडम्स क्या है, नॉन कॉर्डेट्स एंड कॉर्डेट्स। जब इस तरीके से क्लासिफिकेशन होता है एनिमल का, उसको बोलते हैं कन्वेंशनल और traditional method of classification, non chordates, chordates. Robert Whittaker साहब जब आगे उन्होंने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया, उन्होंने इस चीज़ को मना नहीं किया। ही वाज नॉट सेइंग कि no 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 chord non chordates नाम की ऐसे कोई स्पीशीज या कुछ ऐसा फाइलम एग्जिस्ट नहीं करता। ही उनको भी ये सही था, उन्होंने भी इसको एक्सेप्ट किया, but the way his approach was was different, उनका approach was different with others, जो हिस्ट्री में जो और क्लासिफिकेशंस हुए थे। But he is not denying that fact, no, chordates और नॉन कॉर्डेट्स के एक सब किंगडम है। What he has done, depending upon that five kingdom और फाइव क्राइटेरियाज, उन्होंने ऑर्गेनिज्म को फाइलम्स में डिवाइड किया और लास्ट में एक से दस जो ये सॉरी पोरीफेरा से हेमिकॉर्डेटा के बाद उन्होंने एक फाइलम दे दिया कॉर्डेटा। इसमें कुछ नया नहीं है, बट उनका अरेंजमेंट, उनका approach and the way it it is classified वो अलग था बस। तो कॉर्डेटा अभी इसमें कुछ इतना कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। जब आपसे कोई रॉबर्ट विटेकर मॉडल पूछेगा तो आप वही लिखोगे five criteria of classification. But अगर किसी ने आपको बोला कन्वेंशनल मॉडल क्या है, कन्वेंशनल तरीका क्या था, ट्रेडिशनल मेथड क्या था क्लासिफिकेशन का, तो आप अपने किंगडम एनिमिलिया को दो सब किंगडम भी दे दोगे, जो इस टेबल में दिया है, sub kingdom non chordate, sub kingdom chordates, ये दो दे दो। और उसके बाद फिर से वही अपना जो रॉबर्ट विटेकर साहब ने किया है, यूरोकॉर्डेटा, सेफेलोकॉर्डेटा, वर्टिब्रेटा, साइक्लोस्टोमेटा। स्टूडेंट्स, ये एक शब्दों का बोलते हैं ना, वर्ड्स का एक खेल है, एंड अप्रोच, अप्रोच डिफरेंट है, but the thing remains the same, organism remains the same. जैसे जैसे हम चीज़ों को जानते गए, for example earlier it was not, earlier animal classification किस पे होता था, साइज पे, हैबिट पे, हैबिटाट पे। धीरे धीरे जब Mendel come into the picture, फिर हमें क्रोमोसोम, जेनेटिक्स की जानकारी मिली, तो धीरे धीरे अप्रोच भी चेंज होते गए। और न्यूली जो ये वाइडली एक्सेप्टेड मॉडल है, थियोरी है, वो रॉबर्ट विटेकर की है। बट इसका मतलब अगर आपसे कोई, इसका मतलब ये नहीं कि आप कन्वेंशनल मेथड भूल जाओ, कन्वेंशनल मेथड ये था। तो कन्वेंशनल मेथड में let's not go into deep, इतना wouldn't, we wouldn't go that deep. हम क्या करेंगे, किंगडम एनिमिलिया को कन्वेंशनल है, नॉन कॉर्डेट्स और कॉर्डेट्स। मैं ये सब क्यों सिखा रही हूँ, इफ माय स्टूडेंट, अगर आपको पूछा गया आगे चल के कि व्हाट इज दिस, मैम ने ये सिखाया नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
कॉर्डेट्स और non chordates already I have taught you, आपने इनडायरेक्टली उसको पढ़ लिया है। तो जो लास्ट वीडियो आपने कॉर्डेट्स और उसके एग्जाम्पल्स कवर किए, वो कौन से सब किंगडम थे एज पर कन्वेंशनल मेथड, कौन से सब किंगडम के थे वो? कॉर्डेट्स के थे। आज जो हम पोरीफेरा से हेमिकॉर्डेटा की तरफ जाने वाले हैं, वो सब कौन से सब किंगडम में है? Non chordates. तो I think that that is clear, very clear in your mind. Now अभी नॉन कॉर्डेट्स को इंट्रोड्यूस करूँ, नॉन कॉर्डेट्स के बारे में आपको बताऊँ उसके पहले पहले ज़रा we will see the difference between chordates and non chordates. बहुत इजी है, अगर कॉर्डेट्स के फीचर्स पता हैं तो नॉन कॉर्डेट्स को याद करने की ज़रूरत भी नहीं है। कॉर्डेट्स में क्या था, मैंने बोला था, एक, एक कीवर्ड दिया था मैंने, that was no problem Vinod sir. तो एन वॉज फॉर एन, ये जो नो प्रॉब्लम था वो डबल में था, तो एन नोटोकॉर्ड, उसके बाद नर्व कॉर्ड, उसके बाद फेरेंजियल गिल स्लिट्स, उसके बाद पोस्ट एनाल टेल, और विनोद सर मतलब वेंट्रल साइड में क्या है, हार्ट है। जो इधर है, जो कॉर्डेट्स में है, वहाँ नॉन कॉर्डेट्स में नहीं है। यही एक डिफरेंस। अगर कॉर्डेट्स के ये पांच फीचर्स आपने दिमाग में रख लिए तो नॉन कॉर्डेट्स का डिफरेंस लिखना बहुत आसान हो जाएगा। अगर ये एग्जाम में आ गया क्वेश्चन, आप बहुत ईजिली लिख पाओगे। फिर भी मैंने ये बता दिया, अभी हम लोग ये टेबल भी पढ़ लेते पहले। Body is supported by notochord, yes chordates में हमारे थी। Body is not supported by notochord, या पहले क्या नहीं है वो देख लेते हैं। फेरेंजियल गिल स्लिट्स और lungs are present for respiration in chordates, yes भाई नोटोकॉर्ड्स में तो नहीं है। फिर a post anal tail is present in chordates, a post anal tail is absent in non chordates. तो ये पहले तीन देख लो, प्रेजेंट और एब्सेंट वाले। उसके बाद थोड़ा सा वेरिएशन है। Nerve cord is present on dorsal side of body, it is hollow, क्योंकि उसमें नर्व टिश्यू भरे जाने वाले हैं, वो आगे चल के डेवलप होगा आपके नर्वस सिस्टम में। मैंने कॉर्डेट में ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है। यहाँ पे क्या होगा, nerve cord is present, it is solid. और ये कौन से साइड में, उल्टा वेंट्रल। यहाँ पे डॉर्सल था नर्व कॉर्ड, तो यहाँ पे वेंट्रल हो गया। और हार्ट इज प्रेजेंट, अब ये हार्ट कहाँ पे था, इसीलिए मैं बोल रही हूँ कॉर्डेट्स के फीचर्स याद करो, उसका उल्टा इज नॉन कॉर्डेट्स। हार्ट कहाँ पे है, वेंट्रल साइड में मैंने बोला था। Vinod sir is the heart of our class, तो V stands for ventral heart. उस साइड कौन सा है, वेंट्रल साइड पे हार्ट प्रेजेंट है। नॉन कॉर्डेट्स में बिल्कुल उल्टा, डॉर्सल साइड में उसका हार्ट प्रेजेंट है। तो ये क्वेश्चन आपके अभी के अभी, मतलब ये नहीं कि घर पे जाके फिर से, घर पे फिर से उसको रटने की ज़रूरत है। अगर कॉर्डेट्स के फीचर्स याद हैं, नॉन कॉर्डेट्स को उल्टा, उसका उल्टा एकदम लिखना है, and your answer is ready in this classroom.
Today that is your duty, because I am giving you in each and every video, I am giving you just a few keywords और easy concept को easy बनाने का मैं पूरा try कर रही हूँ। बट आगे ऐसे ही चल के आपको अपने लिए खुद के concept, see you have to understand कि आप कैसे किसी चीज़ को बेस्ट वे में याद कर सकते हो। So for that I am giving you some keywords, you also put your efforts and the chap and at the end you will very be very prepare with this chapter. So today जो आज मेरी क्लास है वो नॉन कॉर्डेट्स पे है। नॉन कॉर्डेट्स में बहुत सारे वर्ड्स, बहुत सारे ऑर्गेनिज्म ऐसे भी हैं जो आपने ऑलरेडी देख लिए हैं, सीख भी लिए हैं, बस उसके कुछ एडिशनल इधर उधर के नॉलेज आपको देने हैं। तो पहला नॉन कॉर्डेट्स का पहला, what is this non chordate? Sub kingdom, yes, sub kingdom non chordates का पहला आज का फाइलम है पोरीफेरा। कौन सा फाइलम? पोरीफेरा। अब पोरीफेरा में, और हाँ ये बार बार ये टेबल ना रिपीट होगी मेरे आज के प्रेजेंटेशन में, ये बार बार रिपीट होने वाली है, और आप भी अपनी बुक में जो अगर लिखा है हो, यू हैव रिटन, तो इसको बार बार खोलो, क्योंकि इसी से ही आपको पहले के दो कैरेक्टर्स यहीं से पता चल जाएंगे। पोरीफेरा है और उसका सेलुलर लेवल है। सेलुलर लेवल का मैंने कुछ बताया था शायद, क्या सेलुलर लेवल में मैंने ये बोला था कि सेल एग्रीगेशन होंगे पर टिश्यू नहीं बनाएंगे, टिश्यू नहीं बनाएंगे। तो पोरीफेरा उस क्लास का है, ये बात आपको पता है ऑलरेडी, जब हमने फाइव क्राइटेरिया ऑफ क्लासिफिकेशन देखा था। तो पोरीफेरा अभी स्टार्ट करने वाले हैं और उसका लेवल ऑफ ऑर्गेनिज्म क्या है, उसका ऑर्गेनाइजेशन क्या है, सेलुलर। और ये इंटरेस्ट, एक और चीज़ एडिशनली आज मैं आपको बता दूं जो आपको याद, ये ना सीक्वेंस पहले याद कर लो, ये सीक्वेंस याद कर लो आप लोग पहले। Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata and Chordata, ये सीक्वेंस याद करो। अभी मैं आपको एक इसमें बोनस पॉइंट देती हूँ। प्लेटीहेलमिन्थेस से जो कॉर्डेटा तक, जो ट्रिप्लोब्लास्टिक, यहाँ पे नहीं लिखी हुई टेबल में, बट इन एडिशन आपको मैं बता रही हूँ, ये अगर सीक्वेंस याद हो गई तो प्लेटीहेलमिन्थेस से आपको पहले याद करनी है, हाँ वो सीक्वेंस, प्लेटीहेलमिन्थेस से कॉर्डेटा तक ये सब क्या है, ट्रिप्लोब्लास्टिक। तो आपकी दो बोलते हैं ना कैरेक्टरिस्टिक यहीं से हो गए, without body cavity, triploblastic, bilateral symmetry, characters are ready. This is the bonus. एक, एक मैंने आपको बता दिया, अपनी नोटबुक में पक्का लिखो कि प्लेटीहेलमिन्थेस से कॉर्डेटा तक सबके सब क्या है, ट्रिप्लोब्लास्टिक। नाउ पोरीफेरा, पोरीफेरा, इसका नाम ही है ऐसा, क्यों इसके नाम में इसका एक बोलते हैं ना, इसके कैरेक्टर्स छुपे हुए। पोरीफेरा मतलब पोरस होंगे, porous, porous body, numerous pores on the body, जो आगे इनके पूरे बोलते हैं ना, इनके सिस्टम को चलाने के लिए पोर्स बहुत हेल्पफुल हैं। ये, ये खाना कैसे, इनका खाना कहाँ से आता है? जो ये पानी, जो ये पोर्स से जो वाटर के थ्रू जो खाना आ रहा है जा रहा है, उसी से खाना इनका चलता है। इनके पोर्स को बोलते हैं ऑस्टिया और oscula. In your Ganpati pandal when you say there is a system ना, आत आणि बाहेर, तो ऑस्टिया इज आत, ऑस्कुला इज बाहेर। तो water which water comes from this channel, first pore ostia, और निकलेगा कहाँ से? ऑस्कुला से। They are aquatic. अभी मैं इतना पोरस पोरस बोल रही हूँ, पानी ही पानी बोल रही हूँ, तो they are aquatic animal. Sedentary मतलब किसी चीज़ को सबस्ट्रैक्टम को चिपक जाने वाले, इनका कुछ लोकोमोशन नहीं है, ये चिपक गए फिर लोकोमोशन नहीं करेंगे, वहीं चिपक के बैठे रहेंगे। They have asymmetrical body definitely, मतलब कुछ भी कर लो दो इक्वल हाफ नहीं दूँगा मैं, ये उसकी पोरीफेरा की क्वालिटी है। They are the primitive multicellular with cellular level organisation, मतलब सेल सेग्रीगेशन हुआ है, टिश्यू नहीं बना है। Have a good ability of regeneration. They reproduce by asexual और sexual method. Example is Sycon and. अब यहाँ पे मैं आपको बात बोलूँ कि एज अ स्टूडेंट, अगर मैं अगर एग्जाम में जा रही हूँ, very difficult to keep everything in your mind एक के बाद एक। पहला मैंने इसीलिए बोला टेबल याद कर लो, मिनिमम कुछ नहीं होगा तो चार कैरेक्टर्स तो याद कर ही सकते हो। अभी पोरीफेरा बोला तो पोरस, इसको याद करने की ज़रूरत नहीं है। पोर जैसे ही बोला तो दो, दो चैनल हो गए, ऑस्टिया ऑस्कुला। पोरस मतलब you have to interconnect everything. अगर वाटर है भाई, पोर है, उसी से सब आ रहा है, तो yes they are aquatic animals. Body organisation है सेलुलर लेवल की, असिमेट्रिकल बॉडी है, ये सब याद करो। और अगर एक दो कैरेक्टर्स बाद में भूलोगे that's not, but at least minimum four to five characters आप इस उस टेबल से, this from this table and from the example. ऐसा नहीं कह रही हूँ कि पोरीफेरा को ही रट लो, नो, एग्जाम्पल्स तो याद करो। एग्जाम्पल से आपको हिंट लगेगा कि यस इसके कैरेक्टरिस्टिक क्या हो सकते हैं। And very good example of Porifera is bath sponge. ये क्या है? It is a black coloured round animal which was पहले के ज़माने में इसको एज अ, uh, को यूज़ करते थे बाथिंग के।
It is mainly made up of a fibre of protein, protein fibres है उसमें, जो स्पॉन्जीन हो, स्पॉन्जीन बोलते हैं उसको। It has a good water holding capacity, इसीलिए इसको फॉर बाथिंग पहले यूज़ करते थे। राइट नाउ मतलब in this era also it is very useful and it is used to prepare, uh, it is used for preparation or manufacturing of pillows and cushions and wetting material for sticking postal stamps and counting notes, currency notes. So these are the examples of, uh, phylum Porifera. तो Porifera मतलब porous, ostia oscula, aquatic animals, no locomotion, चिपक जाना है इनको कहीं पे, एसिमेट्रिकल बॉडी है, सेलुलर लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है और production by both the method, asexual and sexual. फिर second phylum of sub king, uh, sub kingdom non chordates, that is Coelenterata और नाइडेरिया। चलिए सिलेंटरेटा पहले इस टेबल पे खोज लें कैसी है ये सिलेंटरेटा। ओके, फाइलम ये है। अभी इसमें सिलोम का कुछ पता नहीं दिया है, तो लेट मी, अगर मेरी आगे वाली स्लाइड में लिखा होगा। And then it has a radial symmetry और ये this is, uh, organism from kingdom Animalia और उसका सब किंगडम क्या है, नॉन कॉर्डेट्स। तो सिलेंटरेटा तो फाइलम, उसका नाम ही आया है एक ग्रीक वर्ड से, इसका तो ग्रीक वर्ड इज नाइडेरिया और इस ग्रीक वर्ड का मतलब होता है प्लांट जिस that has a stinging hairs. देखो ना, इसको भी है, इसको भी है, इस ऑर्गेनिज्म को भी है, हाइड्रा एंड जेलीफिश को। जेलीफिश से याद आ रहा है कौन से किस लेवल का ऑर्गेनाइजेशन, या जेलीफिश वाज एन टिश्यू बन गए थे पर अपना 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 अलग काम करते, कोई बातचीत नहीं, देयर इज नो कोऑर्डिनेशन, अलग अलग टिश्यू थे, अलग अलग फंक्शंस। तो most of these animals are marine. अगर एग्जाम्पल्स याद रखोगे तो एज आई टोल्ड यू कि ऑटोमेटिकली उसके कैरेक्टर्स याद करना आसान हो जाएगा। जेलीफिश बोला तो पानी में ही है, तो yes most of these animals are marine, they are radially, radially symmetrical and they are diploblastic. Diploblastic मतलब ecto and endoderm. Then tissue level organisation means tissue form हुए हैं बट आपस में कोई कोऑर्डिनेशन नहीं है and all are performing their function differently. इनकी बॉडी दो तरीके से है, अगर सिलेंड-, एक सिलेंडर है और एक अम्ब्रेला है। अगर सिलेंडर है तो उसको बोलते हैं पॉल्प एंड अम्ब्रेला है तो उसको बोलते हैं मेडुसा। अब ये जो इनको टें-, टेंटिकल्स है ये, ये क्या ऐसे ही दिए हैं? No, it is useful for capturing the prey.
ज़रूरत आने पे इनके टेंटिकल्स जो हैं ये टॉक्सिन्स रिलीज करते हैं जो उनके डिफेंस में भी इनको काम करती है। Examples are hydra and jellyfish. Now third, that is from kingdom Animalia, sub kingdom non Chordata, phylum Platyhelminthes. चलो प्लेटीहेलमिन्थेस ढूंढ लें। Platyhelminthes okay, without body cavity है, ओके, बायलैटरल सिमेट्री, और ये अभी हम पता कर लेंगे। Platyhelminthes without body cavity, acoelomates and bilateral symmetry. तो one two two characters are already in there in my mind. तो Platyhelminthes, body of this animal is cylinder and flat like leaf, चपटे, they are called as a flat worm. Planaria देख के कुछ तो याद आ रहा होगा। ऑर्गन्स फॉर्म हुए थे, डिफरेंट ऑर्गन्स बने थे, काम अलग-अलग कर रहे थे, ऑर्गन सिस्टम नहीं बना था, मतलब ऑर्गन्स में बातचीत नहीं थी, कोई कोऑर्डिनेशन नहीं था। तो प्लेनेरिया का एग्जाम्पल ऑलरेडी हमने देखा है। So body of this animals is a flat like a leaf of leaf, so they are known as flat worms. Most of these animals are endoparasites. Host होता है, पैरासाइट्स मतलब क्या कि मैं किसी के ऊपर जाकर, क्योंकि मैं उसको यूज़ करूँगी for my nutrition, for my life processes, मैं किसी और को मतलब उसका न्यूट्रिशन यूज़ करूँगी। तो ये, ये दीज आर दी पैरासाइट्स, और जिसके ऊपर ये जाएँगे अपने न्यूट्रिशन के लिए डिपेंड हो जाएँगे, उसको बोलते हैं हम होस्ट। तो दे आर एंडोपैरासाइट, मतलब जो भी होस्ट रहे, होस्ट रहेगा उसके इंटरनल बॉडी पार्ट्स या उसके अंदरू इंटरनल हिस्सों पे, अंदरूनी हिस्सों पे वो अटैक करते हैं, तो they are endoparasite. They have acoelomate body, मतलब without body cavity. They have bilateral symmetry, side एक ही, एक ही एक्सिस है। दे आर ट्रिप्लोब्लास्टिक, मैंने ऑलरेडी बता दिया था जब शुरुआत में स्टार्ट किया कि प्लेटीहेलमिन्थेस से कॉर्डेटा तक सारे के सारे triploblastic. They show tissue organ based, tissue organ grade organisation, मतलब टिश्यू से ऑर्गन तक बात पहुँची, बट ऑर्गन्स में अब क्या हुआ है, कोऑर्डिनेशन नहीं है। दीज एनिमल्स आर हर्माफ्रोडाइट, मतलब मेल और फीमेल एक ही, दोनों कैरेक्टरिस्टिक्स एक ही एनिमल में प्रेजेंट होते हैं। The examples is planaria, liver fluke and tapeworm. Planaria का example already basic of classification में कवर कर चुके हैं। Then kingdom Animalia, sub kingdom non Chordata, phylum Aschelminthes. Why I am repeating again again, इसी तरीके से आपको भी रिपीट करना है, जितनी बार रिपीट करोगे उतनी बार आपको ये दिमाग में बैठ जाएगा।
ना, बिल्कुल नहीं कहनी है। एस्क्ले हेलमेंथिस, ओके चलो फिर से ढूंढते हैं। मैंने क्या बोला था, सारे के सारे इधर से प्लेटे हेलमेंथिस से लेके सॉरी कॉर्डेटा तक सबके सब क्या है, ट्रिप्लोब्लास्टिक। तो triploblastic, pseudocoelomate, bilateral symmetry, three characteristics there in your pocket. Now let's start with the examples. Body of this animal is long, thread-like and cylinder. Hence they are called as round worm. अभी अगर पैरासाइट है तो पहले ये बताना है कि किस टाइप का है, तो दिस इज एंडोपैरासाइट, फिर से इंटरनल बॉडी पार्ट्स पे अटैक करने वाले होस्ट के। These animals internal body parts नहीं बोल सकते, इंटरनली बोल सकते, अंदरूनी हिस्से उधर करते। एक्टो मतलब बाहरी, एंडो मतलब internal. These animals are either free living, free living है तो कहाँ पाए जाएँगे, एक्वेटिक होते या तो टेरेस्ट्राइल होते। एंडोपैरासाइट हो गया तो उनके, उनको फिर एक्वेटिक और टेरेस्ट्राइल की बात नहीं होती, फिर वो किस होस्ट पे हैं, दे आर, uh, और इनके होस्ट क्या होते हैं, प्लांट्स और एनिमल्स भी होते हैं। Most of these animals is triploblastic बोल दिया है मैंने, एंड दे आर सूडोसिलोमेट मतलब false body cavity, bilateral symmetry. Body of this animal is non-segmented and that is covered with a tough cuticle. These animal are unisexual, मतलब separate sex रहते हैं इनके, और normally जो female रहती है it is longer than male. Eye worm and intestine worm, जो ऊपर वाला है that is eye worm and जिस जो उसके बाद वाला है that is intestine worm. Now see, don't think that we I'm we are going fast, because in this we it is nothing to do with, you have to just imagine, you have to just learn the basic criteria. Why I am repeating again and again? के पहले बेसिक क्राइटेरिया याद कर लो, जो प्लेट, सॉरी वो टेबल का पूरा सीक्वेंस याद कर लो, वो याद हो गया, उसके बाद एग्जाम्पल्स याद करना, ट्रिक है यही, जब उसके एग्जाम्पल्स याद करना चालू करो तो चार पाँच कैरेक्टर्स तो आपको वो टेबल से मिल जाएँगे। फिर जो एग्जाम्पल रहेगा उससे आपको क्या मिल जाएगा, दो तीन। अभी मैंने जेलीफिश बोला तो इट गिव्स एन इंडिकेशन या इट विल बी एक्वेटिक ओनली, तो वहाँ पे उसका एक नया कैरेक्टरिस्टिक मिल जाएगा। तो let's move ahead with phylum Annelida. Again kingdom Animalia and उसका सब किंगडम है नॉन कॉर्डेटा। एनिलिडा को ढूँढने ज़रा, ओके, तो एनिलिडा को ज़रा इस टेबल में ढूंढा जाए। Annelida with two coelom, bilateral symmetry, wow, और ट्रिप्लोब्लास्टिक, ये भी हमको कैरेक्टर्स मिल चुके हैं। तो तीन कैरेक्टर्स, दो तीन कैरेक्टर्स हाथ में है, bilateral, true coelomate and triploblastic.
Very good example. Earthworm, कुछ याद आया? बॉडी सेगमेंटेशन लास्ट वाला जो सबसे पांचवा क्राइटेरिया सीखा था, बॉडी सेगमेंटेशन मतलब रिपीटिव सेम, uh, सेगमेंट्स मिलने वाले हैं आपको। एक कैरेक्टर और याद। The body of this animal is long, cylindrical and segmented. Most of these animals are free living but few are ectoparasites also. Earthworm इसका एग्जाम्पल है, किसानों का मित्र, farmers friend. Free living animals may be marine, fresh water dwellers और terrestrial. These animals are triploblastic, bilateral symmetric and eucoelomate, मतलब two body cavity. The body is covered with a special, special cuticle. These animals are either hermaphrodite or unisex. Hermaphrodite मतलब both sex are present on the same animal और unisexual मतलब अलग-अलग भी मिलते हैं। Example is earthworm and leech. You know leech का, leech is always also useful in, uh, many Ayurvedic treatments also. और अर्थवॉर्म का तो सबको पता है, अर्थवॉर्म क्या करते हैं, उनको किसानों का या फार्मर्स का फ्रेंड्स क्यों बोला जाता है? बिकॉज ये क्या करते हैं, वो जिस ज़मीन में है उसको खोद रहे खोद रहे तो बोरो कर रहे हैं, तो इससे क्या हो रहा है, प्रॉपर एरिएशन हो रहा है मिट्टी का, प्रॉपर मिक्सिंग हो रही है। तो जो, जो इससे क्या होता है, जो आपकी लैंड है, जो आपकी मिट्टी है, जो आपकी सॉइल है, वो क्या हो जाती है, तो दैट्स वाई इसको भी बोलते हैं, तो फार्मर्स का फ्रेंड बोलते हैं। And it is very useful in vermi compost, एक बहुत ही वर्मी कंपोस्टिंग में इसका बड़ा बहुत रोल है खाद बनाने के। Now Animalia, kingdom, sub kingdom, no I am going to repeat again and again जब तक आपके दिमाग में बात घुस नहीं जाती है आपके सारे। Kingdom Animalia, sub kingdom Chordates, phylum Arthropoda. Arthropoda is my favourite because इसमें बहुत स्पेशल, uh, uh, एग्जाम्पल आने वाला है, बहुत अच्छा एक, uh, ये एग्जाम्पल है इसका, अच्छा ऑर्गेनिज्म है। ऑर्थोपोडा को भी ज़रा देख लें, triploblastic, Arthropoda, true coelom, bilateral symmetry. Largest phylum with highly successful animal, largest जो, जो वर्टिब्रेटास वो सब जो देख रहे थे ना आप, वो सब 5% ही हैं, ये सबसे ज़्यादा है, ये नॉन कॉर्डेट्स की बड़ी फाइलम है ऑर्थो। ऑर्थोपोडा का जॉइंट अपेंडिक्स, तो अपेंडेजेस हैं, तो इसलिए उनको बोलते हैं ऑर्थो। इस एनिमल, इनकी विशेषता क्या है, इन-, ये क्यों हाईली सक्सेसफुल, इनकी रेंज ही अलग है, मतलब इनका हैबिटेट्स का रेंज ही अलग है। From deepest ocean to the highest mountain आपको इनकी एग्जिस्टेंस मिले। Body of this animal is triploblastic, right, eucoelomate, bilateral symmetry.
Chitinous exoskeleton is present around their body. Chitin is a, uh, polysaccharide, तो वो उनकी बॉडी एक्सोस्केलेटन पे होती है। These animals are unisexual, मतलब separate sex are present. Example is butterfly and this you know that, I don't need give cockroach. Now coming to the phylum that Mollusca. Mollusca का मतलब ही होता है सॉफ्ट। इसको किया था पहली बार, इनको इसको पढ़ा, इसको मतलब बोलते हैं ना ढूंढा था एरिस्टोटल ने, जो आपके हिस्ट्री ऑफ, uh, Animal Classification उन्होंने इनको देखा था। फाइलम है Animalia, sorry I am wrong, phylum नहीं है, किंगडम है एनिमिलिया, सब किंगडम है नॉन कॉर्डेटा, और फाइलम कौन है उसका? मोलस्का, जो अभी हम पढ़ने वाले। चलो थोड़ा मोलस्का देखें। ऐसे ही आपको भी बार बार वो टेबल याद करनी है जब तक पूरी याद ना हो जाए। Mollusca, okay, true coelomate, triploblastic, bilateral. Body of this animal is soft और सिल्मी, चिपचिपी। Second largest after Arthropoda, it is the second largest phylum in animal kingdom. These animals are aquatic or terrestrial. That's why I'm telling examples याद करो। अभी ये एक्वाटिक वाली लाइन लिखने के लिए अगर आपको उसको रटने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, उसको क्या करना है, अगर एग्जाम्पल याद रहा तो ऑटोमेटिकली लिख पाओगे कि हैबिटेट क्या है। तो these animals are aquatic और terrestrial, they are triploblastic, they are eucoelomate मतलब true body cavity, non segmented and they are very soft. Their body is divided into head, foot and visceral mass. These animals are unisexual मतलब both sex are different, मतलब both category, male भी मिलेगा और उसका female भी मिलेगी। And examples है इसके snail and octopus. इसीलिए मैं बार बार बोल रही हूँ वो टेबल के साथ ना एग्जाम्पल्स याद करना स्टार्ट कर दो। एग्जाम्पल जैसे याद हो गए तो दो कैरेक्टरिस्टिक तो पता ही चल जाएँगे, अरे इसका हैबिटेट क्या है। और ऐसे कोई difficult example as a teacher और एज अ स्टूडेंट मैं आपको एक ही एडवाइस दूँगी, कोई डिफिकल्ट एग्जाम मत, एग्जाम्पल मत याद रखो कि आपको मुश्किल हो जाए कि ऑक्टोपस आपको पता है, आपको स्नेल के बारे में पता है, तो आप उसके हैबिटेट के बारे में भी आसानी से लिख पाओगे। पहले ये स्टार्ट करो, पहले स्टार्ट बेसिक से करो, बेसिक पढ़ लिया, थोड़े हल इजी एग्जाम्पल याद किए, फिर जब वो याद हो जाएँगे देन जंप टू दी थोड़े डिफिकल्ट एग्जाम्पल। और अल्टीमेटली एम क्या है हमारा, क्लासिफिकेशन का और उसके अच्छे और प्रॉपर कैरेक्टर्स लिख। Then Echinodermata.
चलो एकाइनोडर्मेटा फटाफट देख लें। एकाइनोडर्मेटा, सिलोमेट, बायलैटरल, फिर से भाई क्या है ये? ट्रिप्लोब्लास्टिक। एकाइनोडर्मेटा, एकाइनोडर्मेटा का नाम ही एकाइनोडर्मेटा इसलिए, एकाइनो मतलब होता है स्पाइन और डर्मेटा मतलब जिनकी स्किन में स्पाइन जैसे स्ट्रक्चर है उनको बोलते हैं एकाइनोडर्मेटा। स्टार फिश, स्टार फिश जैसे ही याद आई कौन सी सिमेट्री है इनमें, याद करो, या it is a radial symmetry, radial symmetry है। बट यहाँ पे भी एक वेरिएशन है कि लार्वे में रेडियल सिमेट्री है, फिर बड़े हो जाएँगे, अडल्ट हो जाएँगे तो बायलेटरल सिमेट्री। आपको क्या, you have to just just keep only one symmetry in your mind, that is radial symmetry. In your textbook it is given in adult stage it is going in bilateral symmetry. Don't just don't write this. What I suggest, एक ही याद रखो, रेडियल सिमेट्री है starfish. Okay, these animals are found in ocean only. Starfish है, इनके पास ना एक ट्यूब फीट है, ये देखो इसमें हाईलाइट किया है, ये पिक्चर है जो ऑलरेडी उस पर उसने किया और ये दिस इज ओरिजिनल पिक्चर। तो ये जो है ना इसकी ट्यूब फिट है, ये ट्यूब फिट वो यूज करता है starfish for capturing the prey. They perform उसी से लोकोमोशन, लोकोमोशन मतलब एक जगह से दूसरी जगह पे मूवमेंट होना। चलो अब इनकी बॉडी के बारे में देखें। They are triploblastic, eucoelomate and it is radially symmetrical in the adult stage. बस इधर ही फुल स्टॉप, ये वाली लाइन को मत पढ़ो। अडल्ट स्टेज में कौन से हैं? रेडियल, यही हमने पढ़ा है। अभी लार्वा स्टेज पे मत, you, you will get confuse, जैसे मैं हो जाती हूँ, तो don't get confuse. Starfish radial symmetry, multiple plane of symmetry थी, याद करो। देन एक और है इसका एग्जाम्पल, सी कुकुमर। देखो वो दिखता भी वैसे ही है। सेम एनिमल्स आर अगेन चिपकते हैं किसी एक, uh, सबस्ट्रैक्टम पे। These animals have a good ability of regeneration and these animals are mostly unisexual. Last phylum of non-chordates, और बड़ा इंटरेस्टिंग है, बहुत इंटरेस्टिंग है, एनिमिलिया का kingdom, sub kingdom non Chordata and phylum है Hemichordata. Coelomate, triploblastic, bilateral symmetry. Now I have to, uh, before I just finish, I will just finish with last phylum, last phylum your chapter of your chapter also and for non-chordates also. यहाँ आपने इस टेबल में एक बात नोटिस की, जैसे हम पोरीफेरा से कॉर्डेटा की तरफ बढ़ रहे हैं कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती जा रही है। ऑर्गन में बोलते हैं ना, उनकी पूरी हैबिटेट से लेकर उनकी लाइफ प्रोसेस की जो प्रक्रिया है उसको परफॉर्म करने की सब कुछ वो तरीका कॉम्प्लेक्स होता जा रहा है और यही है इवोल्यूशन। सोचो पोरीफेरा से कॉर्डेटा तक पहुँचने पर कितने चेंजेस आए लाइफ प्रोसेस। अब ये हेमिकॉर्डेटा, तो इसमें जो सबसे एडवांस था बच्चों स्टूडेंट्स, कॉर्डेटा सबसे एडवांस, और उनमें भी सबसे एडवांस है वर्टिब्रेटा, दैट इज अस। हमारे पास नोटोकॉर्ड से वर्टिब्रल कॉलम बना, हम हमारे पास वेल डेवलप्ड ब्रेन है, हमारा ब्रेन भी अफेक्टेड है। Hemichordata just above, it is above hemi, sorry, Hemichordata is just above the Chordata. इसमें बहुत खास बात है। हेमिकॉर्डेटा क्या था? हेमिकॉर्डेटा अर्लियर ना it was use to be, uh, classified, मतलब वो कॉर्डेटा में ही रखते थे। बाद में इसको जब फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन आया और उसके बाद इसको एक अलग फाइलम में डाला गया। नहीं तो पहले इसको जैसे हम लोग यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा और वर्टिब्रेटा पढ़ रहे थे, इसमें ही वो हेमिकॉर्डेटा को रखा गया था। बट बाद में जब फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन हुआ, रॉबर्ट विटेकर साहब ने अपनी अप्रोच दी, अपनी रीजनिंग दी, तो इसको एक अलग फाइलम में डाल दिया गया, दैट इज हेमिकॉर्डेटा। अभी Hemichordata and not, I should not say only Robert Whittaker, बाद में जब स्टडी हुई, पहले क्या था, साइज, हैबिट और हैबिटेट पे ही एनिमल्स क्लासीफाई किए। धीरे धीरे जैसे जैसे नॉलेज बढ़ा हमारा ऑर्गेनिजम्स को लेकर और लाइफ प्रोसेस के बारे में सारे, और role of chromosome, genetic thing, variation, ये सब का जब हमको नॉलेज बढ़ता गया, हमारा अप्रोच भी चेंज हुआ एनिमल को क्लासीफाई करने का। बट शुरुआत में हिस्ट्री जो थी सबसे पहले की, में एनिमल्स क्लासीफाई किस पे होते थे, on the basis of size, habitat, उनकी लाइफस्टाइल कैसे, मतलब लाइफ प्रोसेस कैसे कर रहे हैं, और हैबिटेट पे कहाँ पाए जाते हैं। तब के टाइम पे इट वाज इट वाज मतलब वो तभी इंक्लूड होता था उसमें ही, हेमिकॉर्डेटा एक्चुअली कॉर्डेटा में इंक्लूड कर दिया जाता था। बाद में तो सेपरेट हेमिकॉर्डेटा दिया गया फाइल। ये बहुत खास बात है, it is a connective link, वो भी हम आगे बात करेंगे, पहले इसके कैरेक्टर्स देखें। Body of this animal is divided into parts, that is proboscis, collar and trunk. Notochord जो है, अब इनमें नोटोकॉर्ड प्रेजेंट। अब आप मुझे बोलोगे मैम नोटोकॉर्ड है तो तू कॉर्डेटा में क्यों नहीं रख रहे हो? यस, यही ट्रिक, यही एक है इसमें स्पेशलिटी पढ़ने वाले। ये प्रोबोसिस रीजन में ही सिर्फ, अ, क्या प्रेजेंट है, they are called as Hemichordata. These animals are also called as acorn worms, and, uh, these animals are marine, live in Burrowing of, uh, burrowing in sand. They have pharyngeal gills also. ये दो खास बात है, प्रोबोसिस में क्या प्रेजेंट है, नोटोकॉर्ड, और गिल्स भी प्रेजेंट है। They are unisexual and some of them are hermaphrodite, मतलब male and female sex organs they are present on the same animal. और इसका एग्जाम्पल है बैंग्लोसिस, ये, ये इसका एग्जाम्पल है बैंग्लोसिस। अब ये मैं जो बोल रही थी हेमिकॉर्डेटा को मैं बार बार स्पेशल क्यों बोल रही थी, बैंग्लोसिस के प्रोबोसिस रीजन में नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है और उसके पास गिल्स भी हैं। इसके पास कुछ कैरेक्टर्स जो हैं वो नॉन कॉर्डेटा के हैं। नोटोकॉर्ड की बात जैसे हुई वो कॉर्डेटा में आ गया ना ऑर्गेनिज्म, और कुछ कैरेक्टर्स ऐसे हैं जो नॉन कॉर्डेट्स की तरफ जाते हैं। तो ये क्या हो गया, कनेक्टिव लिंक हो गया नॉन कॉर्डेट्स का एंड कॉर्डेट्स का। और ये आपकी टेक्स्ट बुक में क्वेश्चन है कि Balanoglossus is a connective link between non-chordates and chordates. See, even I am also getting confused with these names. बहुत डिफिकल्ट है मेरे लिए भी, आपके लिए। I can understand मेरे स्टूडेंट्स को कितनी तकलीफ हो रही होगी, बट येस, हम सबके पास का एक ही solution, we need to learn this. We spelling याद करेंगे, फिर धीरे धीरे उसको पढ़ना चालू करेंगे और अल्टीमेटली इसमें हम क्या हो जाएंगे, जीनियस हो जाएंगे। तो नॉन कॉर्डेट्स और कॉर्डेट्स में ये कनेक्टिव लिंक है फाइलम हेमिकॉर्डेटा। तो अभी आप देख रहे हो ये जो, ये जो जैसे वो फाइलम पोरीफेरा से जब कॉर्डेटा की जो सीक्वेंस मैंने अरेंज की, जो टेबल मैंने आपको दी, मैंने नहीं अरेंज की, I am not that much from, uh, for example from Porifera to chordate जो अरेंजमेंट हुई है वो कैसे हुई होगी, और हेमिकॉर्डेटा को ऊपर ही रखा गया, कॉर्डेटा के, कॉर्डेटा के जस्ट ऊपर रखा है, क्योंकि वो कनेक्टिव लिंक है नॉन कॉर्डेट से कॉर्डेट के बीच में। और क्यों है? क्योंकि presence of notochord in proboscis region as well as presence of gill slit. आज हम रिवीजन नहीं लेंगे because I know it becomes very, अब ये टाइम है, you should read, you should take the example, try to write, और वो टेबल ज़रूर याद कर। Now I have already cover many everything from your text. ये एक चीज़ सेकेंड पेज पे आपके हिस्ट्री ऑफ क्लास, एरिस्टोटल जो थे वो पहले थे जिन्होंने एनिमल को क्लासिफाई किया on the basis of size, habit and habit. बहुत साइंटिस्ट आए, बहुत टेक्सोनॉमिस्ट आए जिन्होंने क्लासीफाई किया और डिफरेंट डिफरेंट बोलते हैं ना बेस पे क्राइटेरिया, या that is the problem. Now you can in link with me, now you can understand that language, criteria, basics, उस पर वो क्लासीफाई करते गए। एट द एंड हम जो पढ़े, हमने चार पांच वीडियो से जो I can four five videos हमने इतनी मेहनत की है, वो हमने किसको एक्सेप्ट किया है, रॉबर्ट विटेकर।
आपके वो फर्स्ट पैराग्राफ में बहुत बड़ी लाइन, बहुत ही एक पैराग्राफ लिखा है जिसमें हिस्ट्री दी है, जिसमें बहुत सारा कि ये ऐसे किया, फिर क्लासीफाई किया, फिर ये आए, फिर उन्होंने किया, फिर तो मुझे समझाने की ज़रूरत। When you will read now you are very good, I think I can say you are very thorough with your things. Classification क्यों है, क्लासिफिकेशन क्राइटेरिया क्यों है, और अगर क्लासीफाई किया है तो किस बेस पे किया गया है, कौन कौन से ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट हैं, अब्सेंट है, everything you know more than Meena. अब हिस्ट्री में क्या है, उसमें एक ही पैराग्राफ में ये लिखा है प्रोग्रेसिव एक डेवलपमेंट हुई है हिस्ट्री में Animal Classification, जो एरिस्टोटल से चालू हुई और अभी रॉबर्ट विटेकर साहब को हम फॉलो कर रहे हैं। आपको क्या करना है, वो पैराग्राफ पढ़िए, आपको ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा कि हिस्ट्री क्या थी हमारी। ठीक है, तो thank you for listening so patient. I know this chapter is because in your age, if I will, when I have opened this chapter in my book, even I also very scared कि यार ये क्या है, क्या है ये, this things are very, मतलब words are very difficult. I मैंने आपके comments भी पढ़े, you बहुत ही difficult words है। I came to know very भयानक words भी हैं, but no, भयानक है for me also, for you also. तो हम लोग क्या कर सकते हैं, हमको एग्जाम में स्कोर करना है, so have to do the practice. उसके लिए हमको प्रैक्टिस करनी है और we will do it. I have tried my best कि इसको आपको समझा पाऊँ। लेट्स सी आपको कितनी प्रैक्टिस करनी है, and any further doubt are welcome. So now thank you for listening, and now let's just open the book so that we can see whether we have covered everything और not. Give me some, I will just open the, yes, last time we have covered this history of animal classification, मैंने बता दिया है सब। स्टार्ट किससे करना है, एरिस्टोटल से। उनका क्या था, आर्टिफिशियल मेथड था, और उनके अप्रोच क्या थे, भाई साइज क्या है, हैबिटेट का, और पाए कहाँ जाते हो, इस पे क्लासीफाई किया था। उसके बाद बहुत सारे टेक्सोनॉमी साइंटिस्ट आते गए और हम आकर आज किस पे रुके, रॉबर्ट विटेकर पे। तो ये पैराग्राफ, एक पैराग्राफ बच्चों आपको पढ़ना है। Traditional method of classification. Traditionally, depending upon the presence or absence of notochord, the animal kingdom has been divided into two groups, non-chordates and chordates. जो chordates में है वो non-chordates में नहीं है, तो इसलिए पहले हमने इजी वाला पढ़ लिया chordates, हमको पता है क्या क्या है, तो जो नहीं है वो सब non-chordates में डाल दो। ये I we have already covered. And then फिर ये किंगडम, ये डायग्राम मैंने दिखाया आप लोगों को ऑलरेडी, ये वाला।
I have shown you this picture. Protozoa ये सब फाइलम कर दिया है, उसका टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। यूरोकॉर्डेटा से सिफेलोकॉर्डेटा और वर्टिब्रेटा पे आए। यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा क्या है? इनवर्टिब्रेट से, या वेरी गुड। वर्टिब्रेटा में क्या है? वर्टिब्रल कॉलम है, उनके भी भाई छः हमने क्लास देखी और उनके भी एग्जाम्पल्स हमने कवर किए। देन हम आए, उसके पहले ही हमने पहले ही वीडियो में, दो वीडियो में हमने कवर कर लिया था रॉबर्ट विटेकर साहब को, फा-, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सब कुछ किया था, ये ऑलरेडी मैंने कवर किया है। फिर, अ, Porifera completed, Coelenterata, Platyhelminthes, bath sponge का भी एग्जाम्पल दिया, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, soft body, Echinodermata, Hemichordata और ये बॉस फाइलम कॉर्डेटा भी हमने कंप्लीट कर लिया है। We have covered your in this way have completed your, uh, animal classification chapter. Oh, something is very nice here. Animals like gharial and crocodile live in water as well as on land. Are they amphibians or reptiles? मैंने ना एक, uh, रेप्टाइल्स और एम्फीबियंस में फ़र्क करने के लिए बोला था। एम्फीबियंस की स्किन कैसी होगी? मॉइस्ट, और रेप्टाइल्स की कैसी होगी? ड्राई। दोनों ऑर्गेनिज्म की स्किन का टेक्सचर देखो कैसा है, ड्राई है कि मॉइस्ट है, पता चल जाएगा एम्फीबियंस है और, और रेप्टाइल है। This is done.